हेलो बच्चो कैसे हो आप सब बच्चो आज हम कुछ जानवर और उनके बेबीज यानि उनके बच्चो के नाम सिखेंगे हमें इन जानवरों को उनके बच्चो के साथ मैचिंग करनी है तो शुरू करें बच्चो यह देखो बच्चो यहां बहुत सारे जानवर है और हमें उनके बेबीज के साथ उनकी मैचिंग करनी है सबसे पहले हम देखते हैं यह कौन है बच्चो यह तो एक इनसान है यानि हुमन है इंसान यानि human है बच्चो इंसान और human के बच्चे तो हमारी जैसे ही होते हैं न यानि उन्हें बोलते हैं infant यानि शिशू तो हमें इसको match करना है very good बच्चो अब हम next पे देखते हैं बच्चो ये क्या है? ये तो एक गाए है यानि cow आप सबने देखी हैं न गाए गाए यनि cow गाए के बच्चे का नाम क्या होता है बच्चो? बच्चडा उसे हम क्या कहते हैं? बच्चडा या इंग्लिश में हम उसे काफ कहते हैं गाए बच्चडा बच्चो इसकी match कर दो very good अब हम आगे देखते हैं ये क्या है बच्चो? ये तो जंगल का राजा शेर है यानि लाइन है जंगल का राजा शेर यानि लाइन लाइन के बच्चे का नाम कब होता है? यानि शिशूचर क्या होता है बच्चो? शिशूचर very good अब हम इसकी matching करते हैं good next बच्चो ये क्या है? ये तो सबने देखा होगा ये एक डॉग है डॉग मने कुट्टा डॉग के बेबी का नाम क्या होता है बच्चो? पपी यानि पिल्ला तो हम इसकी matching करते हैं very good अब हम next देखते हैं बच्चो ये क्या है? ये तो बिल्ली है यानि cat है क्या है? cat cat के बेबी का नाम kitten होता है cat के बेबी का नाम kitten होता है जिसे हम बिलोटा भी बोलते हैं बच्चो इसकी फटाक से matching कर दो शाबाश अन्वरों को भी देखते हैं तो बच्चो ये क्या है? ये तो सुन्दर तितली है यानि butterfly है तितली butterfly का बेबी जा होता है? caterpillar यानि illy caterpillar यानि illy तितली का बेबी होता है caterpillar ये caterpillar से फिर butterfly बनता है चलो इसकी matching करें बच्चो ये क्या है? ये एक बंदर है यानि monkey है monkey और ये क्या है बच्चो? ये infant यानि शिशू बंदर का बच्चा monkey का शिशू तो हम इसका matching करते हैं ये क्या है बच्चो? ये तो मेंधक है यानि frog मेंधक मने frog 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 का बेबी होता है tadpole frog का बेबी होता है tadpole से मेंधक का बच्चा भी कहते हैं चलो इसकी matching करते हैं ये क्या है बच्चो? ये तो pig है यहनि सूर क्या है बच्चो सूर सूर का बच्चा पिगलेट होता है चलो इसकी भी माचिंग कर दे शाबाश बच्चो अब हमने आज बहुत सारे जानवर और उनके बेबीज के बारे में शीखा अब आप भी अपने घर में इसी तरीके से माचिंग करो और हमें अपनी अच्छी अच्छी पिच्चर्स भेजो